Hello and welcome back friends, स्वागत है आप सबका यूट्यूब चैनल Tech Lover पे। तो जैसा कि फ्रेंड्स हमने अपने कुछ वीडियोस मैकेनिकल इंजीनियरिंग की सीरीज़ और कंप्यूटर साइंस की सीरीज़ पे अपलोड कर चुके हैं, जिसमें कि आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। बेसिक मैकेनिकल इंजीनियरिंग और आपका बेसिक कंप्यूटर साइंस में हमने काफ़ी वीडियोस अलग-अलग कंपोनेंट सबके करके आपको बताया था। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको वीडियोस पसंद आ रहे होंगे, आप लोगों के साथ शेयर भी कर रहे होंगे और आप अपने स्किल्स अपने नॉलेज को बढ़ा भी रहे होंगे, जिसमें कि आजकल फ्रेंड्स जो देखिए फ्रेंड्स कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग और मैकेनिकल ये खासकर इतने कोर टॉपिक हैं इंजीनियरिंग के, और भी अगर जो रिसर्च फील्ड वगैरह में जाना चाहते हैं उनके लिए भी कि फ्रेंड्स ये बिल्कुल कोर है कि आपको अगर किसी भी फील्ड में कुछ भी करना है तो फ्रेंड्स आजकल हर एक चीज़ से मतलब अगर हाँ, कोई भी काम है आपका, कोई भी वर्क, कोई भी टास्क है, आजकल फ्रेंड्स हर चीज़ कंप्यूटर से कनेक्ट हो चुकी है। तो फ्रेंड्स इस, इस जनरेशन में जो कि डिजिटल वर्ल्ड, इसको डिजिटल एरा भी बोला जा रहा है, तो फ्रेंड्स इसमें कंप्यूटर साइंस के बारे में जानने के लिए काफ़ी ज़रूरी है, खासकर यूथ के लिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आप कंटिन्यू कर रहे होंगे हमारे वीडियोस को। तो फ्रेंड्स अभी हमने दो अपने वीडियोस जो अपलोड किए थे आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी के ऊपर, जो कि मतलब काफ़ी सारे अलग-अलग टास्क में, जैसे कि आपका मेडिकल साइंसेज हो गई और आपका जो एयर पॉल्यूशन, मतलब जो आ, जिस टास्क को हम ऑटोमेट कर सकते हैं वहाँ पे हमको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करके उस प्रोसेस को मोर इफ़िशिएंट बनाना वहाँ पे हमने देखा था अपने दो पिछले वीडियोस में। तो फ्रेंड्स आज का जो वीडियोस है फ्रेंड्स वो प्रिटेंडेड है फ्रेंड्स आपका फिजिसिस्ट लोग के लिए, और जो मतलब फिज़िक्स में काफ़ी रुचि रखते हैं और अपना कैरियर फिज़िक्स फील्ड में बनाना चाहते हैं, जो कि आपका एस्ट्रोफिजिसिस्ट हो गया, आपका कॉस्मोलॉजिस्ट हो गया, theoretical फिजिस्ट हो गया, फिजिसिस्ट हो गया और भी अप्लाइड फिजिक्स, ये सारे आ जाते हैं फ्रेंड्स। तो आज का फ्रेंड्स टॉप जो हमने टॉपिक चुना है फ्रेंड्स वो फिजिक्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए चुना है। तो फ्रेंड्स आज का जो टॉपिक है वो है हमारा for the hunt of quark gluon plasma. तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे quark gluon plasma जो कि यूनिवर्स में एक स्टेट ऑफ मैटर है, तो उसको यूनिवर्स में कैसे ऑब्जर्व किया जाए। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं आज के इस वीडियो में क्या है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करेंगे, तो फ्रेंड्स जो आपने सुना होगा, जो फिज़िक्स के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने उन्होंने सुना होगा कि जो आपका मतलब स्टार्टिंग, जो हमारे यूनिवर्स की स्टार्टिंग हुई है वो उसको एक्सप्लेन करती है फ्रेंड्स हमारी एक बिग बैंग थ्योरी, जिसको हम बिग बैंग के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स बिग बैंग, तो जब बिग बैंग एक्सप्लोजन हुआ था फ्रेंड्स, उसके एक सेकेंड के पहले भी, मतलब एक सेकेंड का टाइम बीतने के पहले जो वो हमारा स्टेट ऑफ मैटर था फ्रेंड्स, उसको कहा जाता है quark gluon plasma, और उसको क्वार्क सूप भी कहा जाता है। वहाँ पे क्वार्क सूप था जहाँ पे सिर्फ क्वार्क्स थे। फ्रेंड्स बता दें आपको कि क्वार्क क्या होते हैं, तो आप फ्रेंड्स जानते होंगे जो फिजिक्स पढ़े होंगे वो जानते होंगे कि हमारे सबसे ऊपर तो मॉलिक्यूल्स एटम्स होते हैं, फिर उसके अंदर एटम्स के अंदर आप अगर और फंडामेंटल जाएँ तो वहाँ पे प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो फ्रेंड्स जो क्वार्क होता है फ्रेंड्स वो और मोस्ट फंडामेंटल पार्टिकल्स होते हैं जिससे कि आपके प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन न्यूट्रॉन मिलकर बने होते हैं। तो फ्रेंड्स उस टाइम पे जो हम एक सेकेंड के पहले की बात कर रहे हैं, जो एक्सप्लोजन हुआ था उसके एक सेकेंड के पहले वहाँ पे कोई पार्टिकल नहीं था, कोई प्रोटॉन, कोई न्यूट्रॉन, कोई इलेक्ट्रॉन नहीं था, वहाँ पे सिर्फ था आपका quark gluon plasma. Friends quark और ग्लूऑन क्या होते हैं इसके बारे में हम डिटेल में आगे देखेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हम आपको और नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, बता दें कि physicists have successfully recreated this unique state of matter in high energy laboratories, but those conditions are exceedingly rare in the current cosmos. तो फ्रेंड्स फिजिसिस्ट लोग जो हैं, एक्सपेरिमेंटल फिजिसिस्ट जो लोग होते हैं, उन्होंने सक्सेसफुली quark gluon plasma को हमारी हाई एनर्जी laboratories में क्रिएट कर लिया है। अभी हम उसके बारे में आगे देखेंगे। आपकी ब्रुक हेवन नेशनल लेबोरेटरी है और आपकी जो सर्न है, उन लोगों ने लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, इन लोगों ने आपकी लेबोरेटरी लैब कंडीशंस में इस चीज़ को क्रिएट कर लिया है। फ्रेंड्स लेकिन अगर हम इस तरह की जो हाई एनर्जी कंडीशंस की बात करें हमारे प्रेजेंट कॉस्मोस में, जो हमारा प्रेजेंट पे कॉस्मोस है, तो फ्रेंड्स इतनी हाई एनर्जी के लेवल के रीजन को फाइंड कर पाना अभी काफ़ी रेयर हो जाता है, क्योंकि ऐसी कंडीशंस अभी नहीं है। क्योंकि फ्रेंड्स 13.7 बिलियन ईयर्स एगो हमारे यूनिवर्स का जन्म हुआ था। अभी तब से लेकर अभी तक फ्रेंड्स हमारे जो यूनिवर्स की जो कंडीशन है सारे अगर आप देखेंगे तो उसमें काफ़ी चेंज आ चुका है। टेम्परेचर काफ़ी लो चला गया है। वहाँ पे तो इनफाइनाइट टेम्परेचर था जब हमारा बिग बैंग का जो पॉइंट था, उसके बाद से टेम्परेचर डाउन होते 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 आपका आज इस कंडीशन में है कि टेम्परेचर काफ़ी डाउन हो चुका है। तो friends according to next point देखें, according to the general physical review letter, German physicist have performed computer simulations indicating that a quark gluon plasma could form in the immediate aftermath of a binary neutron star merger and that it should produce a telltale uh, detectable signature in the gravitational waves emanating from that event. तो फ्रेंड्स बताएं बता दें आपको, जो जर्मन फिजिसिस्ट हैं, जर्मनी में जो फिजिसिस्ट हैं, उन्होंने कंप्यूटर सिमुलेशन परफॉर्म किया है जो कि ऐसा बता रही है कि quark gluon plasma जो आपका होगा वो ऐसी मतलब कुछ सिचुएशंस शो कर रहा है कि जो आपका फॉर्मेशन हुआ होगा quark gluon plasma का, वो जस्ट हुआ होगा फ्रेंड्स आपके, जैसे कि एक तो आपकी कंडीशन कौन सी है, जैसे कि हम बिग बैंग के जस्ट एक सेकेंड पहले की, मतलब जो माइक्रो सेकेंड्स और जो मिनी सेकेंड्स में चीज़ें हो रही थी, वहाँ पे आपका quark gluon plasma था। और फ्रेंड्स जो आपका दूसरी कंडीशन है वैसे कि आपका आफ्टर मैथ, मतलब जो न्यूट्रॉन स्टार होता है, आपने न्यूट्रॉन स्टार के बारे में पढ़ा होगा अगर आप एस्ट्रोफिजिक्स के बारे में थोड़ा सा जानते होंगे। तो फ्रेंड्स जो न्यूट्रॉन स्टार होते हैं वो जब दो स्टार अगर बैरी सेंटर के अबाउट मतलब आपका रिवॉल्व करते हैं तो फ्रेंड्स वहाँ पे वो मर्ज हो जाते हैं मतलब फाइनल कंडीशन पे आके। और वहाँ से ही फ्रेंड्स जो वो मर्ज होने का जैसे ही उनका पॉइंट होता है वो एक ऐसा आ, मतलब सिग्नेचर या फिर आप कह सकते हैं एक ऐसा पॉइंट प्रोड्यूस करते हैं जिससे कि हमको पता चल जाता है कि यहाँ पे आपके quark gluon plasma का जो है वो आपका रीजन बना हुआ है। तो फ्रेंड्स ग्रेविटेशनल वेव्स में हमको वो चेंज वो फील देखने को मिलता है जिसको हम फाइनली रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये कहना था फ्रेंड्स फिजिसिस्टों का। तो आइए फ्रेंड्स हम थोड़ा एक वीडियो देखेंगे जिसमें कि मैं आपको बताऊंगा कि quark gluon plasma कैसे बनता है और न्यूट्रॉन स्टार मर्ज कैसे होते हैं। आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं आप, ये दो दो न्यूट्रॉन स्टार हैं जो कि स्पायरल स्पायरली इनवर्ड आपका रोटेट कर रहे हैं। फ्रेंड्स ये इनके मर्ज होने के बिफोर की कंडीशन है, ये मर्ज होने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये फ्रेंड्स ये है इनका मर्जिंग पॉइंट, ये जहाँ पे मर्ज होना स्टार्ट किए। ये फ्रेंड्स ये जो आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये वाला जो पॉइंट है फ्रेंड्स आपका, ये ग्रीन वाला, ये यही डिनोट कर रहा है फ्रेंड्स आपके quark gluon plasma के इंडिकेशन को। और ये फ्रेंड्स ये जो आपका फ्लैट सरफेस आपको दिख रहा है ये आपकी ग्रेविटेशनल वेव्स हैं जिनके थ्रू आपका जो ये डिस्टर्बेंस है और जो भी वहाँ पे प्रोड्यूस हुआ है वो इनके थ्रू ट्रैवल करेगा और इस चीज़ को आप कंप्यूटर पे रिकॉर्ड करेंगे। ये जो ग्रीन सा पिगमेंट है यही आपको रीजन दिखा रहा है quark gluon plasma का कि यहाँ पे वो जो हॉट सूप है जहाँ पे आपके कोई न्यूट्रॉन कोई प्रोटॉन नहीं, सारे सिर्फ क्वार्क्स और ग्लूऑन्स रहेंगे, इसी रीजन को कहा गया है friends quark gluon plasma. Next आता है फ्रेंड्स हमारा एक्सपेरिमेंटल इंडिकेशन क्या है। तो हम देखते हैं फ्रेंड्स हमारा जो एक्सपेरिमेंटल इंडिकेशन है। तो फ्रेंड्स देखिए, compared to previous simulations we have discovered a new signature in the gravitational waves that is significantly clearer to detect. ऐसा कहा है जर्मनी की एक यूनिवर्सिटी है फ्रैंकफर्ट यूनिवर्सिटी, ऐसे कुछ ऑथर्स लोगों ने कहा है। तो फ्रेंड्स क्या हुआ अभी, जैसे जो सिमुलेशंस परफॉर्म हुए उनमें एक ऐसा सिग्नेचर हमको ऑब्जर्व करने को मिला है जिसमें कि ग्रेविटेशनल वेव्स जो हमारी होती हैं, जो कि हमारा मास अगर कहीं है तो वहाँ से जो भी ग्रेविटेशनल वेव्स में डिस्टर्बेंस प्रोड्यूस होगा उसको हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सिग्नेचर का मतलब है, जैसे अगर हम बात करें तो हर एक पर्सन का जो सिग्नेचर होता है वो डिफरेंट होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो यूनिवर्स में जो कंडीशन बन रही है quark gluon plasma के फॉर्मेशन के कारण, उसको हम जो ऑब्जर्व कर रहे हैं वो कर रहे हैं फ्रेंड्स ग्रेविटेशनल वेव्स के थ्रू। तो और यहाँ पे फ्रेंड्स वो जो सिग्नेचर है वो यूनिक होगा, जिसमें कि हम ये पता लगा सकते हैं कि आपका जो quark gluon plasma है वहाँ से अगर इस तरह का रिपेल या फिर कोई डिस्टर्बेंस आ रहा है ग्रेविटेशनल वेव्स में या फिर हमारी स्पेस में, तो हम पता, हमको ये कंफर्म हो सकता है कि वहाँ पे quark gluon plasma की कंडीशन बन रही होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए वही लिखा हुआ है, if this signature occurs in gravitational waves that we will receive from future neutron star mergers. जैसा कि अभी आपने देखा दो न्यूट्रॉन स्टार मर्ज हो रहे थे। तो अगर फ्रेंड्स देखिए अगर हम अगर हम किन्हीं दो न्यूट्रॉन स्टार्स को अगर हम ऑब्जर्व कर रहे हैं अभी किसी टेलीस्कोप से जो हमारी निगरानी में है, हम ऐसा कह सकते हैं, और अगर वो फ्यूचर में कभी मर्ज किए तो हमारे पास friends we would have a clear evidence for the creation of quark gluon plasma in the present universe. Friends ये एक अभी थ्योरी है जिसमें कि हम quark gluon plasma को आपका बाय नेचर ये कैसे होता है हम उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा हम बात करेंगे कि क्वार्क्स क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स क्वार्क्स जैसे कि हमको हमारे हाई स्कूल्स और ट्वेल्थ और हमारे ग्रेजुएशन में बताया बताया जाता है फ्रेंड्स, बेसिकली आप किसी नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वाले से पूछेंगे कि what is the fundamental particles of nature, तो फ्रेंड्स वो बोलेगा आपके इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। लेकिन फ्रेंड्स हम आपको और बता दें कि जो आपका न्यूक्लियस होता है किसी भी एटम का, वो बना होता है आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से, और जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं वो फ्रेंड्स बेसिकली बने होते हैं क्वार्क्स के, जिनमें कि उन फ्रैक्शनल चार्ज होता है और अप डाउन छः तरह के क्वार्क्स होते हैं। आप अगर और थोड़ा सा जाएंगे डीप में तो आपको पता चलेगा। तो फ्रेंड्स ये क्वार्क्स होते हैं जो फंडामेंटल कंपोनेंट्स होते हैं ये सब एटॉमिक पार्टिकल्स के, जो कि हमारे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है। तो फ्रेंड्स जो क्वार्क्स होते हैं, क्वार्क्स से मिलकर बनता है आपका प्रोटॉन और आपका न्यूट्रॉन। और फ्रेंड्स देखिए जो आपके क्वार्क्स आपस में कैसे कनेक्टेड होते हैं, मतलब जो आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है वो भी बाय सेल्फ तीन क्वार्क क्वार्क से बना हुआ है, प्रोटॉन भी और आपका न्यूट्रॉन भी। और ये अब फ्रेंड्स क्वेश्चन आता है कि क्वार्क्स आपके किससे कनेक्टेड होते हैं, तो क्वार्क्स कनेक्टेड होते हैं फ्रेंड्स आपका ग्लूऑन से, जो कि एक आपका एज्यूम्ड और हमने ऐसा माना है कि फोर्स कैरिंग पार्टिकल्स हैं, उनको कहा जाता है ग्लूऑन्स, जो कि क्वार्क को एक दूसरे से कनेक्टेड रखते हैं। तो ये था फ्रेंड्स। नेक्स्ट आता है हमारा but under the extreme high energy conditions of the early universe in its first microseconds of its existence that couldn't happen. तो फ्रेंड्स ये देखिए क्या हुआ, जैसे ही हम आपका चेंज करेंगे, मतलब टेम्परेचर को बढ़ाएंगे और हाई एनर्जी कंडीशंस की तरफ जाएंगे, तो सारे जितने भी फोर्सेज होती हैं वो सारी ब्रेक होने लगती हैं। तो ये जो आपका जो ग्लूऑन्स हैं, जो कि आपकी फोर्स कैरिंग पार्टिकल्स थे, जिनकी वजह से आपकी क्वार्क जुड़े हुए हैं, जुड़े हुए थे, तो फ्रेंड्स उनको भी अगर आप हाई एनर्जी थोड़ा सी उनको दें तो वो भी आपके ब्रेक होकर अलग अलग मतलब आइसोलेट हो जाएंगे, वो अपने में ही इंडिपेंडेंट हो जाएंगे सारी चीज़ों से। फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये माइक्रो सेकेंड्स में होता है, मतलब एक सेकेंड होने के पहले, मतलब अगर स्टार्टिंग से आपने that is zero second और एक सेकेंड के बीच का जो टाइम था, इसके बीच में फ्रेंड्स ये quark gluon plasma की कंडीशन बनी हुई थी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए फिर क्या हुआ, instead quarks and gluons mingled freely in a dense soup until things cooled down sufficiently for protons to condense out of the quark gluon plasma before the first second was of the universe had gone through its entire inflationary period, sowing the seeds for the large scale structures we see today. तो फ्रेंड्स यही था कि जैसे जैसे जो आपका बिग बैंग के बाद आपका टेम्परेचर डाउन हुआ, उसके बाद जो आपकी जितने भी फोर्सेस, फोर्सेस वगैरह थी वो सब आपका स्पेसिफिक एक नेचर अडॉप्ट कर ली, जैसे कि आपका इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म आप देखिए और आपका ग्रेविटेशनल फोर्स देखिए। और उसके थोड़ा से पहले की बात करें तो हमारा nuclear weak and strong forces हो गई, जो कि as a stage by stage, मतलब जैसे जैसे हमारा यूनिवर्स एक्सपेंड हुआ, टेम्परेचर जैसे जैसे डाउन हुआ, वैसे वैसे हमारी चीज़ों को देखने को मिला। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स हमारा लेबोरेटरी एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं फ्रेंड्स। जैसे कि देखिए मैंने आपको बताया था quark gluon plasma को अगर लेबोरेटरी में क्रिएट करना हो तो फ्रेंड्स इनमें दो लोगों ने सक्सेस पा चुकी जाएगी। एक पहली तो फ्रेंड्स आपको Brookhaven National Laboratory, Brookhaven National Laboratories Relativistic Heavy Ion Collider, that is RHIC, and at the LHC, that is Large Hadron Collider, physicists must achieve temperatures hundreds of thousands of times hotter than the sun. ये इन और, और इन लोगों ने ये कैसे अचीव किया friends, via heavy ion collisions using gold at RHIC, मतलब आपका जो ब्रुक हेवन नेशनल लेबोरेटरी थी उसमें फ्रेंड्स इन्होंने गोल्ड के एटम का यूज़ किया था और आपका एल एच सी में आपके लेड का यूज़ किया था, जिसमें कि ये लोग हाई एनर्जी का प्रोडक्शन करते हैं to generate enormously high energy required to blast the nucleon part को तोड़ने के लिए फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है। आप समझ सकते हैं कि आप एक एटम के अंदर, एटम के अंदर जाके उसके न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियस के जाके फ्रेंड्स फिर उसके न्यूक्लियॉन को ब्रेक करना फ्रेंड्स एक बहुत ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। तो वहाँ पे फ्रेंड्स जो हाई एनर्जी का जो जनरेशन होता है वो फ्रेंड्स होता है आपके पार्टिकल एक्सेलरेटर्स में। अगर आप एल एच सी और सर्न और आपका आर एच आई सी के बारे में पढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स आपका physicist were surprised to discover in 2005 that the quark gluon plasma isn't really a gaseous plasma in terms of its behavior. मतलब फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि फ्रेंड्स दो चीज़ें हैं। एक तो आपने प्लाज्मा सुना होगा जो कि as a considered as a fourth state of matter, और फ्रेंड्स एक है हम आज बात कर रहे हैं quark gluon plasma के बारे में। फ्रेंड्स ये दोनों चीज़ें बिल्कुल अलग-अलग हैं। जो आप प्लाज्मा के बारे में सुनते हैं फ्रेंड्स वो आपका फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर है, जिसको कि हम एक आयनिक गैसेस कहते हैं। मतलब आपने उसको कुछ स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड देकर या फिर बहुत ज़्यादा हीट करके उसको, उसको आयनिक फॉर्म में ले आया, तो फ्रेंड्स वहाँ पे जो आपका कंडीशन बनती है फ्रेंड्स उस स्टेट को बोलते हैं हम plasma, that is ionized gas को हम प्लाज्मा बोल सक-, बोलते हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे quark gluon plasma बिल्कुल अलग चीज़ है, यहाँ पे कोई गैस वैस नहीं है।
यहाँ पे आपके हैं सिर्फ क्वार्क्स और ग्लूऑन्स, कोई प्रोटॉन, कोई न्यूट्रॉन, कोई इलेक्ट्रॉन भी नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपका था फिजिसिस्ट ने देखिए 2005 में क्या डिस्कवर किया कि जो quark gluon plasma था ये गैसियस प्लाज्मा की तरह नहीं होता, वो नहीं है। बाकी ये ज़्यादातर प्रॉपर्टीज़ अडॉप्ट मतलब कैरेक्टर कैरेक्टर्स हैं इसके पास किसके, सुपर फ्लूइड के। मतलब यहाँ पे अगर देखा जाए तो हम कह सकते हैं जिसकी वर्चुअली नो विस्कोसिटी, कोई विस्कोसिटी नहीं है। विस्कोसिटी जो कि हमारा मेजर होता है रेजिस्टेंस फ्रॉम फ्रिक्शन लेयर्स के बीच का जो फ्लूइड आपका फ्लो करता है। तो friends it is in fact the most perfect liquid yet observed, और इसको परफेक्ट लिक्विड भी जो अभी तक हमारे ऑब्जर्वेशन में उसको एक परफेक्ट लिक्विड भी बोला जाता है। Later experiments revealed that particle collisions with the quark gluon plasma swirl faster than any other known fluid. तो फ्रेंड्स ये भी कहा गया कि जो आपके पार्टिकल कोलिजन, अगर मान लीजिए कोई quark gluon plasma कोई इसी रीजन में जनरेट हुआ है और अगर वहाँ पे कोई पार्टिकल कोलाइड करता है तो वहाँ पे फ्रेंड्स जो स्वर्ल का रेट है, मतलब वॉर्टिसिटी जो होती है, फ्लूइड मैकेनिक्स में आपने पढ़ा होगा अगर, अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट होंगे और या फिर आपने इसमें भी देखा होगा, तो फ्रेंड्स वहाँ पे एक वॉर्टिसिटी का मेजर आता है जिसमें कि हमको पता चलता है कि फ्लूइड कितना ज़्यादा स्वर्ल हो रहा है। तो वहाँ से जो अगर कोई पार्टिकल कोलाइड करता है क्यू जी पी के साथ तो वो बहुत ज़्यादा स्वर्ल रेट उसका बहुत ज़्यादा होगा than any other known fluid. Next आता है फ्रेंड्स आपका डिटेक्शन और प्रेडिक्शन के बारे में हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स काफ़ी सारे ऐसे देखिए ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्शंस हमने अभी तक किए हैं, जिसमें कि हमारा 2017 का सबसे ज़्यादा मोस्ट नोटेबल है, जिसमें कि फ्रेंड्स हुआ क्या था, आपके जो बाइनरी न्यूट्रॉन स्टार मर्जर थे, जो कि मैंने अभी आपको वीडियो दिखाया, तो ऐसे ही आपके दो न्यूट्रॉन स्टार थे जो कि मर्ज हो रहे थे। इसमें देखिए supported by simultaneous gamma ray burst and signals in the rest of electromagnetic spectrum. And last year जो हमारा पिछले साल अगर हम देखें तो लीगो और वर्गो जो कि दोनों ग्रेविटेशनल वेव्स ऑब्जर्वेटरी हैं, जिसमें कि ऑब्जर्व पाँच, पाँच ग्रेविटेशनल वेव इवेंट्स उन्होंने ऑब्जर्व किए थे। तीन थे तीन थे फ्रेंड्स आपके मर्जिंग ब्लैक होल्स से, जो कि मतलब आपके ब्लैक होल्स ऑब्जेक्ट्स होते हैं आपके यूनिवर्स में, वो मर्ज हो रहे थे, तो उनसे जो हमारे ग्रेविटेशनल वेव्स में ग्रेविटेशनल फील्ड में जो चेंज आया हमने उसको ऑब्जर्व किया था। और एक नेक्स्ट था फ्रेंड्स आपका न्यूट्रॉन स्टार मर्जर, और एक था फ्रेंड्स आपका न्यूट्रॉन स्टार और ब्लैक होल मर्जर। मतलब देखिए फ्रेंड्स आपके यहाँ पे मर्ज होने के भी काफ़ी सारे तरीके होते हैं और उनसे जो भी आपका डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है स्पेस में और जो ग्रेविटेशनल वेव के थ्रू ट्रैवल करके हम तक पहुँचता है वो फ्रेंड्स अलग अलग होता है। तो फ्रेंड्स मतलब आप ब्लैक होल ब्लैक होल का जो मर्ज हो रहा है तो वहाँ से आ, कोई कंडीशन क्रिएट होकर हम तक ट्रैवल की, कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट होकर हम तक, तो उसका फॉर्म कुछ अलग होगा। और अगर कोई न्यूट्रॉन स्टार मर्जर है, मतलब दो न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन स्टार मर्ज कर रहे हैं, तो उनकी कंडीशन कुछ अलग होगी। और फ्रेंड्स ऐसे ही अगर कोई ब्लैक होल और कोई न्यूट्रॉन स्टार, मतलब एक ब्लैक होल और एक न्यूट्रॉन स्टार मर्ज हो रहे हैं तो उनकी कंडीशन कुछ अलग होगी। तो फ्रेंड इस तरह से हम स्पेसिफाई या फिर आइडेंटिफाई करते हैं चीज़ों को कि क्या चीज़ हुई होगी और उसकी वजह से क्या बना होगा।
तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है, देखिए so the likelihood of detecting additionally binary neutron star mergers in the future is strong. तो फ्रेंड्स हमारे जो न्यूट्रॉन स्टार मर्जर्स हैं वहाँ से इस चीज़ का ऑब्जर्व मतलब नेचुरली एविडेंस पा पाना हमारे लिए काफ़ी पॉसिबल है। देखिए friends, but much of the focus on the early detection has been on the merging point. तो फ्रेंड्स जो हमारा अर्ली मतलब पहले जो हमारा ऑब्जर्वेशन पॉइंट था उसमें हम सबसे ज़्यादा बात करते हैं, जैसे मैंने आपको वहाँ पे एक पॉइंट में बताया था कि जब वो पॉइंट मर्ज हो रहा था, जैसे मैंने आपको वही, अगर आपको याद ना हो तो आप वीडियो को पीछे करके देख सकते हैं, जहाँ पे मैंने आपको एक वीडियो वहाँ पे एक पॉइंट के बारे में दिखाया था जहाँ पे न्यूट्रॉन स्टार आपका जस्ट मर्ज कर मर्ज करते हैं, जहाँ पे स्टार्टिंग पे ही इनिशियल फेज में। तो फ्रेंड्स फोकस वहाँ पे था। तो gravitational wave recordings were not made beyond that. वहाँ उसके उसको देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कह क्या रहा है कि उसके वो जो डिस्टर्बेंस उस टाइम पे क्रिएट होता है वो तो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जब वो मर्ज हो गया उसके बाद जो ग्रेविटेशनल वेव्स में डिस्टर्बेंसेज आ रहे हैं उनको हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स ये हमारे लिए बड़ी चुनौती वाली बात है और एक हमारे लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है कि हम वो उस पॉइंट को हम कैसे ऑब्जर्व करेंगे कि वहाँ पे quark gluon plasma बन रहा है। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स वो जो आपका ग्रीन पिगमेंट था मैंने आपको जो वीडियो में दिखाया था जो कि एक इंडिकेशन था कि यहाँ पे quark gluon plasma का फॉर्मेशन हुआ होगा, वो आपके इनिशियल फेज मतलब जो आपका इनिशियल मर्ज होने की कंडीशन थी उससे काफ़ी बाद था। तो ये था फ्रेंड्स जो हमारा पहले रिकॉर्डिंग पॉइंट था वो था फ्रेंड्स आपका जो कि आपका इनिशियली मर्जिंग पॉइंट था, यहाँ पे मर्ज कर रहे थे। तो फ्रेंड्स देखिए एक रेजोला नाम के फिजिसिस्ट हैं जिन्होंने कहा है कि और कंप्यूटर सिमुलेशन का यूज़ करके दो मर्जिंग न्यूट्रॉन स्टार्स को आपका सिमुलेशन बनाया है, जिसमें कि फोकस कर रहे हैं वो किस चीज़ पे, आपका after math of that merger, मतलब मर्ज होने के बाद क्या चीज़ें हो सकती हैं, मतलब सिमुलेशन से हमको ये पता चल रहा है अलग अलग पैरामीटर्स डाल के और मैथमेटिकल इक्वेशंस लगा के हमको काफ़ी चीज़ें पता है। दो simulations showed that a phase transition would occur whereby extreme environment would cause hadrons to melt and briefly create a quark gluon plasma, freely mingling quarks and gluons. The transition should leave a clear distinct signature in the gravitational wave signals emanating from that event. तो फ्रेंड्स ये जो सिमुलेशन था उसका रिजल्ट क्या था फ्रेंड्स, उन्होंने ऐसा बताया कि एक फेज़ ट्रांजिशन होगा। फेज़ ट्रांजिशन अगर आप थर्मोडायनेमिक्स आपने पढ़ा हो तो आप फेज़ ट्रांजिशन अच्छी तरह जानते होंगे कि आपको जैसे सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, आपका फेज़ फेज़ चेंज होता है। तो वहाँ पे ही फ्रेंड्स यहाँ पे भी जो आपका क्यूजीपी की जो ऑब्जर्वेशन की जो मतलब रीजन होगा क्यूजीपी का, वहाँ पे भी एक फ़ेज़ का ट्रांजिशन होगा, मतलब एक पर्टिकुलर स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज, जो भी सब्सटेंस है वो आपकी चेंज होगी। तो फ्रेंड्स फ़ेज़ ट्रांजिशन होगा जहाँ पे कि आपका जो एनवायरनमेंट होगा वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम होगा। एक्सट्रीम बोला जाए तो फ्रेंड्स एनर्जी काफ़ी ज़्यादा हाई होगी, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। फ्रेंड्स जो आपके हैड्रॉन्स होंगे, हैड्रॉन्स के बारे में आप पढ़ सकते हैं। हैड्रॉन्स भी एक तरह के पार्टिकल्स होते हैं। हैड्रॉन्स और लेप्टॉन्स आपका कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है। तो हैड्रॉन्स को भी मेल्ट हो जाएंगे, मेल्ट हो जाएंगे मतलब आपका पूरा एक दूसरे स्टेट में दूसरे फेज़ में ट्रांजिशन हो जाएगा उनका, और ब्रीफली क्रिएट और फिर ये सब मिलकर जो सारी सब्सटेंस होंगी वो सारे सब उस कंडीशन में जाकर क्रिएट करेंगे एक quark gluon plasma को, जहाँ पे सिर्फ हम पाएंगे अपने क्वार्क्स और ग्लूऑन्स को। और ये जो ट्रांजिशन होगा ये, ये छोड़ेगा अपनी एक छाप, मतलब जैसे हम कहेंगे एक ऐसे सिग्नेचर को छोड़ेगा, एक डिस्टिंक्ट सिग्नेचर या फिर हम यूनिक सिग्नेचर कह सकते हैं ग्रेविटेशनल वेव में, जिसको gravitational wave signals emanating from that event. तो फ्रेंड्स वो जो इवेंट होगा वहाँ से आपकी जो ग्रेविटेशनल वेव्स निकलेंगी और फिर जब हम उनको रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करेंगे आप अपने इंस्ट्रूमेंट्स के ज़रिए, वो बिल्कुल यूनिक होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम अपने quark gluon plasma को जो कि हमने लैब में तो बना चुका है, लेकिन हम, हम उसका अगर नेचुरली एविडेंस चाहें तो फ्रेंड्स इस तरह से हम पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं आगे क्या है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका टुडेज़ रेसिपी। तो फ्रेंड्स आज को आपको बताना है कि क्वार्क्स क्या होते हैं, what are quarks, और फ्रेंड्स आपको बताना है कि what are hadrons. तो फ्रेंड्स आपको ये बताना कि हैड्रॉन्स क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो था जो फिज़िक्स को काफ़ी ज़्यादा मतलब लव करते हैं और फिज़िक्स के फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, एस्पायरेंट्स हैं, और ये उन गाइस के लिए भी जो जिनको फिज़िक्स पढ़ाना अच्छा लगता है और एज अ हॉबी एमेच्योर्स जो आपके होते हैं, इंटरेस्टेड गाइस जो होते हैं, उन सब के लिए भी ये वाला हमारा वीडियो था। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, आपको कुछ जानने को मिला होगा, कुछ इसमें फ़िलासफ़ी भी जुड़ी है, आप भी सोच सकते हैं, क्योंकि friends everybody is free to think and आप आंसर भी कर सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में, आपके कुछ क्वेश्चंस हो तो अच्छी बात है, आपके क्वेश्चंस हमेशा वेलकम्ड हैं। तो फ्रेंड्स आज का यह हमारा वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।